What is the number of even factors of 36,000 which are divisible by 9 but not by 36? किसी भी नंबर का अगर आपको फैक्टर निकालना है तो फंडा क्या होता है कि जो भी नंबर है उसको लोएस्ट प्राइम फैक्टर में ब्रेक करो। तो इसको आप ब्रेक कर सकते हो बहुत आसानी से। इसको लिख सकते हो 36 इंटू क्या लिख सकते हो बच्चे, 1000। 36 को फैक्टर में ब्रेक करना बहुत आसान है। इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो सिंपली 4 इंटू नाइन। इसको आप 1000 को ब्रेक करोगे तो क्या लिख सकते हो, इसको 2 से डिवाइड करोगे तो 500, अगेन 2 से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा 250, अगेन 2 से डिवाइड करोगे कितना होगा 125, और उसके बाद लिख सकते हो 5 टू द पावर क्यूब। ये क्लियर है? हजार कुछ भी नहीं होता है, हजार होता है आठ इंटू एक सौ पच्चीस। ये क्लियर है बच्चों? नाउ 4 को लिख सकते हो two to the power two into three का ये क्या हो जाएगा स्क्वायर इंटू ये two to the power three पहले से है और बच गया five to the power three. तो अल्टीमेटली ये नंबर क्या है, ये है बच्चों two to the power five into three to the power two और into five to the power क्या है थ्री। अब हम आते हैं क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि आपको फैक्टर ढूंढना है जो 9 से डिविजिबल हो। तो आपको पता है कि अगर a to the power x और b to the power y है तो फैक्टर किससे मिलके बनते हैं, वो a और b से मिलकर बनता है। तो अगर फैक्टर 9 का मल्टीपल है तो यहाँ पे जितने भी 3 अवेलेबल है वो क्या बनाएगा, three to the power two को आपको रखना पड़ेगा एक साथ। ये क्लियर है, तभी तो 9 मिलेगा। नाउ आपको चाहिए इवन फैक्टर, तो इवन फैक्टर के लिए आप क्या करोगे, इवन फैक्टर के लिए जो दो पांच बार अवेलेबल है उसमें से एक बार दो और भी लोगे, ये क्लियर है। नाउ अगर आप ये लोगे तो नाइन इंटू टू कितना हो गया है 18। अब जैसे ही कोई और एक्स्ट्रा 2 ऐड करोगे तो फैक्टर 36 के मल्टीपल में हो जाएगा। तो जो ये दो के पावर 5 बचा हुआ था उसमें से आप कितना दो यूज कर पाओगे, एक ही दो यूज कर पाओगे। बाकी के जो 4 एक्स्ट्रा दो है उसका तो कोई यूज ही नहीं होगा। ये क्लियर है? तो नंबर आपका किस फॉर्मेट में मिलेगा, नंबर आपको मिलेगा three to the power two into two to the power one और into five to the power three. इसी में से आपको ये वाला वैल्यू क्या है, एक ऐसा नंबर है 9 के मल्टीपल में है और वो 2 से मल्टीप्लाई करो तो क्या बनेगा, इवन बनेगा। तो ये दो क्राइटेरिया तो फुलफिल हो गया, जो कंडीशन गिवन था वो फुलफिल हो जाएगा कि नंबर 9 का मल्टीपल भी होगा और साथ में इवन नंबर भी होगा, सम संख्या भी होगा। अब ऐसे कितने नंबर बन सकते हैं, तो उसके लिए आपको फैक्टर में परिवर्तन करने के लिए, चेंज करने के लिए यही five to the power three क्या होगा, रिस्पॉन्सिबल होगा। इसके अलावा तो कोई नंबर है ही नहीं। और आपको पता है कि टोटल फैक्टर कितना होगा, सिंपली हो जाएगा एक एक्स्ट्रा वैल्यू करके बनाते हैं हम फैक्टर। तो यहाँ पे टोटल इस कॉम्बिनेशन के साथ three plus one that imply total और कितने नंबर बनेंगे, 4 नंबर बनेंगे। ये क्लियर है? सो हमारा आंसर कितना होगा, टोटल नंबर ऑफ फैक्टर्स कितना आएगा, 4 आएगा। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। So thanks for watching the video. If you like the video do subscribe the channel and share the channel with your friends.